हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, किसी ने सच कहा है कि विजन वो देखने की कला है जो हर किसी को नहीं दिखती है, और मैं मानता हूं कि ये बिल्कुल सही है। आज हम लोग जहां भी हैं, जो भी हैं, टेक्नोलॉजी तो यूज कर रहे हैं। ये सब किसी न किसी विजन की वजह से ही हुआ है, क्योंकि जितना दूर तक आप देख पाते हो उतना दूर तक आप जा सकते हो। विजनरी होना रियल वर्ल्ड में तो इंपॉर्टेंट है ही, ये उतना ही इंपॉर्टेंट है इन्वेस्टमेंट की दुनिया में भी। और आज इसका लाइव एग्जांपल मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे बिग इन्वेस्टर बिग मनी बनाते हैं बिग विजन के साथ। एक ऐसे स्टॉक के बारे में बताऊंगा जो 2015 में 721 रुपया का हाई बनाया, 2020 में 116 का लो बनाया, तो परसेंटेज वाइज देखें तो 83.86% का लॉस। 2020 के बाद रैली आई और अभी तक ऑल टाइम हाई से 49% लॉस में है। इतने लॉस में होने के बाद भी कुछ बिग इन्वेस्टर हैं जो इसे इंडिया का tesla मानते हैं। जी हाँ, हिंट मिल गया होगा मैं किसकी बात कर रहा हूं। अगर आप समझ गए हैं तो देखें, कमेंट में बताएं, देखें कितने मार्केट से एकदम जुड़े हुए लोग आप हैं। तो मुझे कमेंट में इंतजार है, फटाफट कमेंट कीजिए। तो ये विजन ही है जो बिग इन्वेस्टर छोटे स्टॉक के बारे में सोच पाता है, कुछ अंदरूनी खबर निकाल पाता है और small cap को पकड़ पाता है, क्योंकि small cap आते ही रिस्क तो फेविकॉल की तरह आके जोड़ता है। तो कौन है वो बिग इन्वेस्टर, किस स्टॉक की बात कर रहे हैं, सब बताऊंगा, उसके फाइनेंशियल को बताऊंगा। तो चलिए बात करते हैं।
Atul Auto products have become a way of life for the rural masses.
Auto at Atul Green Tech, and we are very excited because after a hard work day and night, hard work of my team,
And Atul Auto is the next company in stock on our
looking at you, looking at my auto, कि तुमको देखा तो ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना छाया।
Hello and welcome. It gives me great pleasure to present.
मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें और स्टॉक मार्केट की हर एक बड़ी खबर या छोटी खबर के लिए ट्विटर और Telegram से जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। हम बात कर रहे हैं atul auto की। 1986 में लेट मिस्टर जगजीवन भाई करसन भाई चंद्रा ने सिर्फ 2000 रुपए में स्टार्ट किया था ऑटो रिक्शा मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग का बिजनेस। आज के डेट में कंपनी 28,634 लाख का टर्नओवर कर रही है। Atul auto three wheeler auto rickshaw बनाता है और सेल करता है इंडिया और अदर कंट्री में। इसे इंडिया का थ्री व्हीलर व्हीकल का tesla कहा जाता है या कहा जा रहा है।
क्या कहें, कौन कह रहा है वो बताएंगे, सब्र कीजिए। पहले फाइनेंशियल को भी देख लेते हैं ताकि पता चल सके कि आखिर फंडामेंटली कैसा है। ऑटो कंपनी सेल पे डिपेंड होती है, जितना ज़्यादा सेल होगा उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा, तो इसीलिए हम लोग सेल से स्टार्ट करते हैं। पिछले फाइव ईयर का नंबर ऑफ व्हीकल जो बेचा गया है उसका ट्रेंड देखें तो 2017 से 18 में उनचालीस हज़ार तीन सौ तैंतीस व्हीकल सेल हुआ, 2018-19 में चौवालीस हज़ार पाँच सौ तेरह व्हीकल सेल हुआ। परसेंटेज वाइज देखें तो 13.16% का ग्रोथ है। मगर फिर कोरोना का फेज आया, सभी बिजनेस में डिक्लाइन हुआ, तो 21-22 में चौदह हज़ार चार सौ छप्पन व्हीकल पे आ गए। परसेंटेज वाइज लगभग 67.5% का फॉल आ गया 18-19 के सेल नंबर से, करेक्ट है ना? ये मैं इंडिया का बता रहा हूँ। यही सेम ट्रेंड आप देखो तो प्रॉफिट में दिखा, क्योंकि दोनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं। 17-18 में पेट था 4,619 लाख का, 2018-19 में पेट था 5,312 लाख का, 21-22 में 2,487 लाख का लॉस। ठीक है, सेल और पेट दोनों डाउन ट्रेंड में है, इसलिए कोई रिटर्न या प्रॉफिट रेशियो का तो मतलब ही नहीं है, क्योंकि ऐसे ही डाउन ट्रेंड जब है तो प्रॉफिट में है नहीं, कंपनी प्रॉफिट में है नहीं अभी, इसलिए कैलकुलेशन लगाना सही नहीं है क्योंकि अर्निंग ही नहीं है और सिर्फ सेल पे वैल्यूएशन लगाना जस्टिफाई नहीं होगा। इसलिए अब हम लोग कंपनी की दूसरी एनालिसिस देखते हैं, जैसे रेवेन्यू मिक्स देखेंगे कि आखिर कंपनी किस प्रोडक्ट से कितना रेवेन्यू जनरेट कर रही है, जिससे पता चले कि अभी तो लॉस में है मगर जिस प्रोडक्ट से इसे ज़्यादा रेवेन्यू आ रहा है वो इसे वापस प्रॉफिट में ला सकेगा या नहीं। कंपनी चार चीज़ पे काम करती है, cargo rickshaw, passenger vehicle, e rickshaw. ये तीनों थ्री व्हीकल के कैटेगरी में है। इनके अलग-अलग मॉडल कंपनी बनाती है और सेल करती है। टोटल 8 ब्रांड है, सीएनजी, पेट्रोल, डीजल, बैटरी, सभी तरह का रिक्शा ये लोग बनाते हैं। रेवेन्यू वाइज जब हम आते हैं तो कंपनी इंडिया में 44.85% रेवेन्यू कार्गो रिक्शा से, 38.3% पैसेंजर व्हीकल से, 6.64% ई रिक्शा से आता है, रेस्ट स्पेयर पार्ट से। ठीक है, एक्सपोर्ट रेवेन्यू देखें तो 70.18% पैसेंजर व्हीकल से, 18.38% स्पेयर पार्ट से, 11.44% कार्गो रिक्शा से आता है। कंपनी का 91% रेवेन्यू इंडिया से आता है और 9% एक्सपोर्ट से। सीएनजी थ्री वे जो थ्री व्हीलर है उसमें इंडिया में 51% का मार्केट शेयर इस कंपनी के पास है। होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर के पास 52.7% होल्डिंग है और ये कांस्टेंट है काफ़ी सालों से, जो अच्छी बात है। एफआईआई की होल्डिंग बढ़ी है, इस बात को ध्यान रखिएगा। फाइव एफआईआई इन्वेस्टेड थे बट अब सिक्स एफआईआई हैं। डीआईआई के पास 0.7% की होल्डिंग है और बाकी 45.95% पब्लिक के पास है। तो अब हमने हर तरह की एनालिसिस कर ली बट कुछ खास नहीं दिखा, सिर्फ होल्डिंग पैटर्न में पॉजिटिव ट्रेंड है। तो सवाल यह है कि एक बिग इन्वेस्टर इसे थ्री व्हीलर tesla क्यों कह रहे हैं? क्या आप गेस कर पाएंगे उस इन्वेस्टर का नाम? तो चलिए मैं बात करता हूं vijay kedia जी की, जो जाने माने दिग्गज इन्वेस्टर हैं, small cap मिड कैप की कंपनियों को परखते हैं और तब उस पर दांव लगाते हैं। उनके पास atul auto का 1.4% होल्डिंग है और दो महीने पहले atul auto ने इन्हें 100 करोड़ का वारंट इशू किया है, जिसके बाद vijay kedia के पास अप्रॉक्स 20% होल्डिंग हो जाएगी। ध्यान से, यही है खेल। अगर आप वारंट वर्ड से कंफ्यूज हो रहे हैं तो मैं बता दूं कि ये एक डॉक्यूमेंटेड फाइनेंशियल टूल होता है जिसके थ्रू कंपनी के प्रमोटर अपने शेयर को एक स्पेसिफिक प्राइस पर सेल करने का वादा करते हैं फ्यूचर डेट में, और जिससे ये वारंट दिया जाता है उसके पास ये राइट होता है बाय करने का या ना करने का। ये सभी बातें जिस डॉक्यूमेंट पे लिख के दिया जाता है उसी को वारंट बोलते हैं। अब यहाँ ये सवाल आता है कि आखिर ऐसी कंपनी में इतने बड़े इन्वेस्टर और एक्सपीरियंस इन्वेस्टर का स्टेक क्यों बढ़ रहा है? आम नज़र से एनालिसिस किया जाए तो कुछ खास नहीं है। आपको कुछ खास दिखा क्या? तो चलिए अब vijay kedia सर के विजन को देखने की कोशिश करते हैं। तो जैसा कि हमने बताया कि atul auto का मेजर रेवेन्यू कार्गो से आता है और सेकंड नंबर पर पैसेंजर व्हीकल से, और अभी इंडिया में थ्री व्हीकल जो थ्री व्हीलर व्हीकल है उसमें 20% मार्केट शेयर कार्गो का है, बाकी पैसेंजर व्हीकल का। और vijay kedia जी के मुताबिक अब ये ट्रेंड चेंज होने वाला है, कार्गो का शेयर बढ़ने वाला है, क्योंकि ये थ्री व्हीलर कार्गो अफोर्डेबल और कैपेबल दोनों है। और जिस तरीके से ई कॉमर्स बढ़ रहा है, कार्गो व्हीकल का डिमांड भी बढ़ जाएगा। ईवी सेगमेंट में देखें तो आपको याद होगा कि फ्यूचर के दो सेक्टर पर मैंने वीडियो बनाई थी, इलेक्ट्रिक व्हीकल और रिन्यूएबल एनर्जी की एनालिसिस की थी। उसी विजन पर कॉन्फिडेंस दिखाते हुए vijay kedia सर का विजन है कि ईवी थ्री व्हीलर कार्गो में अप्रॉक्स 40 टू 50% का ग्रोथ देखने को मिल सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट का फुल सपोर्ट है इंडस्ट्री को। तो vijay kedia जी का विजन है atul auto इस वक्त राइट प्लेस पर है, राइट टाइम पर है, राइट प्रोडक्ट के साथ है, और वो भी कॉन्फिडेंट है कि इंडिया का tesla इसलिए बनेगा। अब देखना है कि इनका विजन कहाँ तक सही हो पाता है, मगर फंडामेंटल पॉइंट पर बात करें तो आप बस इतना सुन के बाय करने की गलती कभी मत करना। कंपनी अभी लॉस में है, कम से कम प्रॉफिट में आने का बात करें। बिग इन्वेस्टर के पास बहुत सारी खबर होती है, बहुत सारी इंटरनल होती है, ऐसे ही उनके पास वारंट की बात नहीं है, उनके पास डिटेलिंग की बात नहीं है। उन्होंने बहुत लंबी चौड़ी स्टडी की होगी, जहां पर आप दो मिनट में स्टॉक का नाम जानना चाहते हैं, उनकी दस दिन पंद्रह दिन महीनों की पूरी स्टडी होगी, तब जाके उन, उन्होंने ये डिसीजन लिया होगा। और यही एक फ़र्क है दिग्गज इन्वेस्टर और रिटेल इन्वेस्टर में। तो ये थी एक कंप्लीट एनालिसिस। तो क्या आपको लगता है atul auto tesla बनेगा? कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करके मोटिवेट कीजिएगा। Thank you.